वीटेग टेक्नोलोजी फो लाइफ बेकिंग बोल को मशीन के अंदर रखे वाइट ब्रेट बनाने के लिए प्रीसेट पहले ही प्रोग्राम दे और बाकी सबी इंग्रीडिन्स रेसिपी बुक के हिसाफ से आप बोल में डाल दीजे मेन्यू बटन प्रेस कीजे और वाइट ब्रेट सिलेक्ट कीजे फिर ओके बटन दबा दीजे अब ब्रेट की क्वांटिटी के लिए मेन्यू बटन दबाईए और जितनी क्वांटिटी बनानी है उसे सिलेक्ट करें और ओके बटन दबाईए अब Crispiness सिलेक्ट करने के लिए Menu बटन दबाईए और वहाँ Dark, Medium या Light Crispiness सिंबल डिस्पले होंगे अपनी पसंद का Crispiness सिलेक्ट कीजे यहाँ पर Light Crispiness को सिलेक्ट करके अब OK बटन दबादीजे फिर Start बटन दबाईए टाइमर में Blink सिंबल आएगा यानी आपकी मशीन तयार है अब डिले स्टार्ट के लिए Preset बटन दबाईए और आपकी स्क्रीन पर R Glass का सिंबल आएगा अब डिले टाइम के लिए Plus बटन दबाईए यहाँ पर टाइम में 10 मिनिट डिले किया गया है आप अपनी आवश्यक्ता अनुसार, Plus या Minus बटन दबाने से डिले टाइम सिलेक्ट कर सकते हैं डिले टाइम सिलेक्ट हो जाए तो Start बटन दबादीजे हाला कि Smart Chef में Preset प्रोग्राम अल्रेडी सेट है फिर भी आपको अपनी रेसिपी पकाने के लिए अलग समय और टेंपरेचर के आवश्यक्ता हो सकती है तो आप Do It Yourself टेक्नोलोजी चूज कर सकते हैं यह 4-step टेक्नोलोजी का कमाल है आप Do It Yourself को Save भी कर सकते हैं यानि Dual Heating तकनीक DIY मोड के लिए DIY बटन दबाईए अब स्क्रीन पर P1 डिस्प्ले होगा यानि प्रोग्राम 1 तो अब OK बटन दबाईए अब स्क्रीन पर D1 डिस्प्ले होगा यानि Direct Heating मोड अब टेंपरेचर को सिलेक्ट करने के लिए Menu बटन दबाईए तेंपरेचर कम या जादा करने के लिए प्लस माइनस बटन दबा सकते हैं तेंपरेचर सिलेक्ट करने के बाद फिर Menu बटन दबाईए समय कम या जादा करने के लिए प्लस या माइनस बटन सिलेक्ट कीजे समय कम या जादा हो जाएगा फिर menu button दबाईए, उस screen पर D2 आएगा यानि direct heating का second step फिर temperature select करने के लिए menu button दबाईए और temperature कम या ज़ाधा करने के लिए plus या minus button दबा कर menu button दबा दीजी temperature select करने के बाद, समय selection के लिए plus या minus button इस्तमाल करके menu button दबा दीजी Select DIY बटन दबाईए इसमें स्क्रीन पर C3 यानि Convection Mode फिर पहले जैसे Temperature और समय सिलेक कीजे अब D4 स्टेज आ गया है यदि कोई टाइम नहीं चाहिए तो टाइमिंग 0000 सिलेक कर लीजे सभी स्टेप के टाइमिंग और Temperature सिलेक करने के बाद OK बटन दबा दीजे और कुछ समय होल्ड कीजे और इससे P1 यानि Program 1 सिलेक्ट हो जाएगा बाद में जब भी आपको ये प्रोग्राम चाहिए तो P1 को सिलेक्ट कर लीजे अब Breadmaking में Do It Yourself सिस्टम आसानी से यूज़ कर सकते है पहले DIY बटन दबाईए प्रोग्राम संख्या डिस्प्ले होगी यहाँ पर Program BP1 डिस्प्ले हुआ है 0000 डिस्प्ले आने के बाद मेनू बटन दबाईए इसमें Preheating का सिंबल स्क्रीन पर आ रहा है फिर मेनू बटन दबाईए तो इसमें Needing का सिंबल डिस्प्ले होगा मेन्यू बटन दबाने से रेस्टिंग का सिंबल डिस्प्ले हो जाता है मेन्यू बटन दबाईए अब रिपीट नीदिंग का सिंबल डिस्प्ले होगा मेन्यू बटन दबाने से अब प्रूफिंग आइकन आएगा मेन्यू बटन दबाने से अब बेकिंग का सिंबल डिस्प्ले होगा अब फिर से मेन्यू बटन दबाने से कीप वॉर्म का सिंबल स्क्रीन पर डिस्प्ले होगा अब 0000 आने के बाद जब मेन्यू बटन दबाएंगे तो प्री हीटिंग के लिए टाइम सिलेक्ट करने के लिए प्लस या माइनस बटन दबाईए अब रेस्टिंग के लिए टाइमिंग सिलेक्ट करने के लिए समय को प्लस या माइनस बटन दबा कर टाइम सिलेक्ट कीजिए अब रिपीट नीदिंग के लिए समय सिलेक्ट करने के लिए प्लस या माइनस बटन का प्रयोग कीजिए अब मेन्यू बटन दबा कर प्रूफिंग टेंपरेचर सिलेक्ट करने के लिए प्लास या माइनस बटन दबाईए अब मेन्यू दबा कर बेकिंग टाइम सिलेक्ट करने के लिए प्लास या माइनस बटन दबा कर टाइम सिलेक्ट के जिए अब मेन्यू बटन दबाकर प्रूफिंग टेंपरेचर सिलेक्ट करना है 20 to 50 डिग्रीज के बीच में अब बेकिंग टेंपरेचर सिलेक्ट करनी के लिए मेन्यू बटन दबाईए तो सभी 9 स्टेप पूरे हो जाएंगे और OK बटन दबाकर होल्ड कीजिए अब भी स्क्रीन पर पूरा समय डिस्प्ले हो जाएगा अब आपको प्रीसेट की जानकारी दी जा रही है स्मार्ट शेफ में 23 टाइप्स की प्रीसेट मोड्स सेट है सूप, राइस, पॉरिज, पुलाव, पीजा और चीज बनाने के लिए प्रीसेट मोड्स सेट है फिर खाना पकाने के लिए बॉयलिंग, सौटे, स्टीमिंग, डीप फ्राइइं या खीप ओम की आवश्चक्ता होती ही है और ये सब ही इसमें प्री प्रोग्राम्ड है अब आप मेन्यू बटन दबा कर सूप, राइस, पॉरिज, पुलाव, पीजा या चीज सिलेक्ट कर सकते हैं इसी तरह बॉयलिंग, सौटे, डीप फ्राइइं आदी के लिए टाइम सिलेक्ट किया जाता है स्मार्ट शेफ में 45 प्रोग्राम सेट है, जिने अलग-अलग खाना पकाने के लिए या DIY प्रोग्राम यूस करने के लिए यूस किया जाता है